हेलो गाइस मैं हिमान्शु शर्मा फ्रॉम डेवी बुब्लिक सीनियर सेकंडरी स्कूल से आज आपके लिए प्लास एट के लिए हम पढ़ने जा रहे हैं चेप्र नमबर वन रेशनल नमबर एक्साइज 1.1 का कोशन नमबर 2 से हम आज स्टार्ट करेंगे ठीक है तो कोशन नम इंवर्स इंवर्स ओफ इच ओफ दव फॉल्विंग तो आपको इनके एडिटिव इंवर्स किते हैं ठीक है तो एडिटिव इंवर्स जो फॉस्ट कोशन है आपका इसका वो है 2.8 सेकंड है माइनस के 5.9 तवर्द है आपका माइनस के 6.5 अका बाल माइनस का 5 तो देखो एडिटिव इंवर्स जो होता है वो क्या होता है इसके एक बार बेसिक पार्ट के बारे जानते है जो इडिटिव इंवर्स होता है उसको हम लिखते है a एपोन b प्लस एड करना है इसा का इनवर्स को मतलब माइनथ सोल करें मैंनस आपन दिन We बसकर अडिन supposed करना है इसका टो अध्यटीटिव इनवर्स को मैंनस समझ आ गया वगा ठीक है उसको एडिया तो कितना आइगा यहां पर 0 तो इसका अडिटीव इन्वर्श दो है वो क्या हो गया सब्सक्राइब जो यह हो गया मैंज इसका टो अपन 8 हो गया ठीक है इसे तरिके से इसके अंदरे बात करते है माइनस का 5 उपन 9 प्लस 5 उपन 9 इस उगल टू कितना है का अंसर? 0 आएगा माइनस 5 उपन 9 का इडिटीव इनिवर्स कितना बन जाएगा? 5 उपन 9 बन जाएगा तो दोनों को जब भी हम एड गरेंगे तो आंसर कितना आएगा? 0 ही आएगा इसका ठीक है? इदि यह देखो माइनस माइनस उपन नीचे क्या बन जाएगा? 6 उपन 5 माइनस का 6 माइनस 5 प्लस यह क्या बनेगा? 6 उपन 5 बनेगा माइनस का ठीक है? तो आंसर कितना आएगा इसका? 0 आंसर आएगा मतलब जो भी आपके पास गिजिट भी है उसका शाइन चेंज गर दो वही उसका क्या होगा एडिटी इविनवर्स वका जो से 2 अपो ने है क्या होगा यह जो क्या मैनस 2 अपो ने है तो क्या प्लस का 5 ना थी माइनस माइनस इह दोगो नोह में प्लस दों कटो गए प्लस शोपउन फाई था ओधा तो माइनस का अध्यास पॉन ऐंगा आई हो आपको आपको यहात के समझ में आए का आप इसको लिखो किया से, अब हम बढ़ते हैं, अब हम बढ़ते हैं, question number 3 की तरफ, तो question number 3 क्या है हमारा? question number 3 को समझते हैं, verify that minus of minus x is equal to x, question number 3 है, verify that, that, minus of minus x is equal to x, 4, किसके लिए आपको प्रूव गरना है, first x के अंदर, x is equal to 11 upon 15, और second question है, इसमें, x is equal to minus के 13 upon 17, इन दोनों values के लिए आपको इसको क्या करना है, प्रूव करना है, तो start करते हैं, इसके solution से, तो इसमें देखो, minus minus निखा हुआ है, ठीक है, minus निखा, फिर अंदर भी minus, और x की जगह है, x की जगह है, 11 upon 15, तो 11 upon 15 की जगह रखा, x की जगह रखा, अब इसको आगे हम क्या करते है, solve करते है, तो देखो, minus और minus मिल की क्या बनाएगा, plus तो ये क्या बन जाएगा, 11 upon 15 ही बन जाएगा, जो की हमारा क्या था, ये ही तो x का पहले, ठीक है, आप इसके अदे कितने भी बार minus ही रखा, और इसका answer क्या आने वाला है, वह ही आने वाला है जो इसका पहले था, इसी तरीके से इसका solution करते हैं, देखो, x के जगहें, minus के 13 upon 17 रखना है, तो रखते हैं, minus, अंदर एक minus, और फिर रखना है, minus के 13 upon 17, जैकिन close, तो इसको solve करते हैं, minus minus क्या बनेगा, plus बनेगा, तो minus of, plus 13 upon 17, और ये minus plus क्या बनेगा, minus, तो minus के 13 upon 17 क्या रखना है, इसका answer आज जागगा, clear है, तो आई वोप ये वाला question भी, question number 3, आपको अच्छे से समझ में आए होगा, अब हम मूँ करते है, question number 4 की तरफ, जो हमारा question number 4 है, वो क्या है, exercise 1.1 का, question number 4, find the multiplicative inverse of the following, question number 4, find the, multiplicative inverse, of the following, following, clear हैं तो अब क्या करेंगे, इसके multiplicative inverse find out करने है, तो first जो question आपके पास, वो क्या है, minus से 13, second है, minus के 13, upon 19, third question है, 1 upon 5, वो फॉर्थ question है, आपका, minus के 5, upon 8, into, minus के 3, upon 7, तो देखो, multiplicative inverse की, जो, का जो basic part है, पहले हो समझते हैं, कि multiplicative inverse का जाएता है, जेसे हमारे पास, A है, तो A का multiplicative inverse का होगा, 1 upon 1, इनको multiply कर दो, A से A cancel हो जाएगा, answer कितना आएगा, 1 आएगा, clear है, तो ये समझता कुछ basic part है, क्या करना रहता है, उसको, जो भी चीज़े, उसको reverse करके लिख दो, उसका reciprocal लिख दो, और जब हम उसको multiply करेंगे, answer क्या आना चाहिए, 1 आना चाहिए, ठीक है, तो करते हैं इसको, इसका जो multiplicative inverse होगा, वो क्या होगा, 1 upon 13 होगा, sign नहीं change करना इसका है, ठीक है, minus है, तो minus का 1 upon 13 होगा, तो इसको multiplicative inverse होगा, इतना, minus का 1 upon 13, तो multiply करके देखते हैं, minus का 1 upon 13, तो देखो 13 से 13 कैंसे, minus minus plus, तो क्या बनेगा, 1 बनेगा, clear है, इसका निकालेंगे, तो minus का 13 upon 19, multiply by minus का, 19 upon 13, answer कितना आएगा, 1, तो answer आएगा, 1 आएगा, clear है, इसका आपके पास है ही, multiply करना पड़ेगा, किस से, इसको डाइगा, 5 से multiply कर दो, तो इसका answer आएगा, कितना, 1, 5 से, 5 cancel हो जाएगा, इसी तरीके से, इसको solve करना पड़ेगा, तो पहले 5, 3, 15, और अपोन, 8 से बनेगा, किस का एगा, plus का एगा, क्यों को कि, minus minus क्या बनगे, plus बनगे, अब इसको multiply कर देंगे, इसके reverse से, 56 से उपर, और 15 कहा जाएगा, नीचे, तो क्या करेंगे, 56 से, 56 से, 15 से, 15 से, क्या हैगा, 1 answer हैगा, तो, आप क्या लिखोगे इसके अंदर, आप लिखोगे, the multiplicative inverse of, the, multiplicative, inverse of, of, minus 13, is, minus 1 upon 13, similarly, यह line लिख्या भी होगे, multiplicative inverse of, मैं short form में लिख रहा हूँ, आपको short form में नहीं लिखना है, ठीक है, the multiplicative, the, multiplicative inverse, of, minus k 13 upon 19, is, कितना होगा, is, minus k, 19 upon 13, similarly, the, multiplicative inverse, of, 1 upon 5, is, 5 upon 1, the, mi, mi का मतला, multiplicative inverse, मैं short form में लिख रहा हूँ, आपको mi नहीं लिखना है, ठीक है, of, minus, 5 upon, 8, into, minus 3 upon 7, is, minus, 15, plus 15, 56 upon 15, clear है, इसको, same, आप, पुल्टा करके, लिख सकते हो, 56 upon 15, लिखते हो, या फिर, आप इसको, लिख सकते हो, 8 upon 5, minus 8 upon 5, into, minus 8, 7 upon 3, clear है, आप इसको इस तरीके से भी, लिख सकते हो, so I hope आपको ये वीडियो, अच्छे समझ में आया होगा, साही कुशन समझ में आया होगे, अगर इसमें आपको कोई डाउट है, तो प्लीज आप कमेंट बोक्स में जाके कमेंट कीजिए, या फिर स्कूल के जो जएगे, तो वोट्सप नमबर है, आप उसमें जाके भी मैस्ज़ कर सकते हैं, I hope you like this video, Thank you.